पुस्तक का नाम बच्चों के शासक नहीं, सहायक बने। लेखिका भगवती देवी शर्मा। ऑडियो वन। बच्चों में अच्छी आदतें पैदा करें और बढ़ाएँ। अभिभावकों, खासकर माता पिता के ऊपर बच्चों में अच्छी आदतें डालने, उन्हें सुयोग्य बनाने का महत्वपूर्ण उत्तरदायित्व है। और सभी माँ बाप यह चाहते भी हैं कि उनके बच्चे योग्य बने। किंतु बच्चों का निर्माण एक पेचीदा प्रश्न है। इसके लिए अभिभावकों में काफ़ी विचारशीलता, विवेक, संजीदगी एवं मनोवैज्ञानिक जानकारी का होना आवश्यक है। बहुत से माँ बाप तो बच्चों को पैदा करने, खिलाने पिलाने, स्कूल आदि में पढ़ने की व्यवस्था तक ही अपने उत्तरदायित्व की इतिश्री समझते हैं। किंतु इससे बच्चों के निर्माण की संपूर्ण समस्या का हल नहीं होता। हालाँकि बच्चों के विकास में इनका भी अपना स्थान है। बच्चों में अच्छी आदतें डालना, उनमें सद्गुणों की वृद्धि करके सुयोग्य बनाना एक महत्वपूर्ण बात है। यह असुरता से देवत्व उत्पन्न करने, पशुत्व को मनुष्यता में बदलने की प्रक्रिया है। एक सूक्ष्म विज्ञान है। बच्चों को प्यार करना, खिलाना पिलाना, उसका संरक्षण करना तो पशुओं में भी पाया जाता है। बच्चों में बढ़ती हुई उच्छृंखलता, अनुशासनहीनता, स्वेच्छाचार एवं अन्य बुराइयों की ज़िम्मेदारी बहुत कुछ माँ बाप अभिभावकों के ऊपर ही होती है। उनकी सामान्य सी गलतियों, व्यवहार की छोटी सी भूलों के कारण बच्चों में बड़ी बड़ी बुराइयाँ पैदा हो जाती हैं। अनेक बुरी आदतें बच्चों में पड़ जाती हैं। स्वयं माँ बाप जिसे सुधार समझते हैं, वही बात बच्चों के बिगाड़ने का कारण बन जाती है। बच्चों में अनुशासन और आज्ञा पालन की आदत पैदा करने के लिए अधिकांश माँ बाप फौजी नियमों का पालन करते देखे जाते हैं। किसी भी काम के लिए अधिकार पूर्वक बच्चों को आदेश देते हैं, रौब दिखाकर दबाव के द्वारा उनसे कोई काम कराना चाहते हैं। कदाचित उनकी बात पर बच्चों ने ध्यान नहीं दिया अथवा अनसुना कर दिया तो उनकी मारपीट करना, चीखना चिल्लाना, गाली देना शुरू हो जाता है। किंतु वे माँ बाप यह नहीं जानते हैं कि इससे बच्चों में विरोधी भावना, द्वेष, बुद्धि घर कर जाती है और बच्चे जानबूझकर उपेक्षा टाल मटोल करने वाले, किसी बात पर किसी बात पर ध्यान न देने वाले अनुशासनहीन और उच्छृंखल बन जाते हैं। किसी तरह की आज्ञा देते समय अथवा अनुशासन पालन की आदत के लिए यह जानना और समझना भी आवश्यक है कि बच्चा उस समय क्या कर रहा है। उदाहरणार्थ, बच्चा अपने किसी दिलचस्प खेल में लग रहा है, एकाग्रता से पढ़ रहा है अथवा अपने बाल मित्रों के साथ खेलकूद में मस्त है, तो ऐसे समय किसी तरह की आज्ञा नहीं देनी चाहिए। ऐसी स्थिति में प्रायः बच्चे आज्ञा नहीं माना करते। यदि उनके साथ ज़बरदस्ती और रौब दबाव का व्यवहार किया गया तो उनमें रूठने, चिल्लाने, मचलने की आदतें पड़ जाएँगी और फिर हर बात में बच्चे विपरीतता अर्थात आज्ञा उल्लंघन, अनुशासनहीनता का परिचय देंगे।
जब बच्चे माँ के पास शांत तथा स्वस्थ मानसिक स्थिति में हों तो उन्हें आवश्यकता अनुसार आदेश दिया जाए और जहाँ तक बने उस आदेश को खेल मनोरंजन के रूप में अथवा कोई नवीनता में परिणत कर देना अधिक श्रेष्ठ हो रहेगा। आदेश भी रचनात्मक होने चाहिए। अमुक करेगा, वह लावेगा, वहाँ जावेगा आदि। यह काम मत कर, वहाँ मत जाना, उसे मत छूना आदि के रूप में नकारात्मक आदेश बच्चों में वैसा ही करने का कौतूहल पैदा कर देते हैं और उन्हें ही करने लगते हैं जिनके लिए मना किया जाता है। अनुशासन, आज्ञा पालन से संबंधित बातों पर स्वयं बच्चों की राय लेना भी उत्तम होता है। इससे वे बड़े प्रसन्न होते हैं और तत्परता के साथ उनके लिए भी प्रयत्न भी करते हैं, क्योंकि उन बातों में उनका भी एक अधिकार में स्थान होता है। बच्चों को पुकार कर दूर से चिल्लाकर कोई आदेश ना दिए जाएँ, बल्कि नज़दीक बुलाकर, और अच्छा तो यह हो कि उनके पास पहुंचकर उनसे कोई बात कही जाए। इससे बच्चे उसके मूल्य, महत्व को समझेंगे और उसकी तत्परता, तन्मयता से उस पर अमल करेंगे। अनावश्यक रूप से बच्चों को बार बार टोकना अच्छा नहीं। वैसे बच्चे स्वतः ही किसी काम पर अधिक नहीं टिकते। थोड़े समय में ही वे उससे विरत हो जाते हैं। टोकने से तो उनकी थोड़ी बहुत एकाग्रता, तन्मयता में विक्षेप पड़ता है। इतना ही नहीं, आगे चलकर ऐसे बच्चे किसी भी काम पर एकाग्र एवं तन्मय नहीं हो पाते। अपने सामने आए हुए काम पर भी नहीं जम पाते, जिससे जीवन में अनेक असफलताओं का सामना करना पड़ता है। बच्चे को किसी खेल आदि से विरत करने के लिए सीधी निषेधात्मक आज्ञा नहीं देनी चाहिए, वरन उनके साथ लगकर सुझाव एवं प्रस्ताव रूप में अपनी बात रखकर उन्हीं से ऐसा निर्णय कराना उत्तम होता है। बच्चों को दिए जाने वाले आदेश सरल एवं स्पष्ट भाषा में हों, साथ ही उनके साथ अपना प्रभावशाली वजन भी हो। किसी काम को करने की आज्ञा देने से पूर्व बच्चे से यह पूछना कि तुम अमुक अमुक काम करोगे तो उससे ना में ही उत्तर मिलेगा, और किसी भी बात के लिए एक बार ना कह देने पर बच्चों से वह काम कराना और भी कठिन हो जाता है। बच्चों को आकर्षक एवं प्रभावशाली ढंग से आज्ञा देनी चाहिए। हमारा मुन्ना अमुक काम करेगा, फिर वहाँ जाएगा, इसके बाद यह लाएगा आदि। इस रूप में आदेश आकर्षक, रचनात्मक, प्रभावशाली, वजनदार होते हैं और वह काम बच्चों के लिए कौतूहल मनोरंजन के रूप में भी बदल जाता है। बहुत से माँ बाप बच्चों के लिए नियमित व्यवस्थित जीवन बिताने के लिए बड़े सख्त और रूखे नियम बना देते हैं, किंतु इससे अनुकूल परिणाम प्राप्त नहीं होते। बहुत से बच्चे उन नियमों के अनुसार चलेंगे नहीं या जो थोड़े बहुत नियम पालन करेंगे, उनकी मौलिकता, आत्मविश्वास की शक्ति कुंद हो जाएगी। अतः बच्चों पर यह नियम लादे नहीं जाने चाहिए, वरन स्वयं उन्हीं की राय को महत्व, प्रोत्साहन देकर बच्चों के खाने पीने, सोने, पढ़ने, खेलने आदि का समय निश्चित कर देना चाहिए। यदि किन्हीं नियमों के कारण बच्चों को किसी तरह की कठिनाई हो तो उन्हें सरल भी बना देना चाहिए। बच्चों को नियमानुवर्ती बनाने से पूर्व स्वयं माँ बाप को भी नियमित और बंधा हुआ जीवन बिताना आवश्यक है। जो माँ बाप स्वयं अनियमित जीवन बिताकर बच्चों को नियमानुवर्ती बनाना चाहते हैं, वे भूल करते हैं। यदि बच्चे अभ्यासवश नियम पालन में कोई गड़बड़ी अथवा भूल करें तो उन्हें एकदम धमकाना नहीं चाहिए। बहुत बार एक सी भूल करने पर कह देना चाहिए। केवल नियमादि बनाकर बच्चों पर कर्तव्य एवं ज़िम्मेदारी डालने से काम नहीं चलता। समय समय पर बच्चों के साथ विचार विमर्श करना, उनकी बात पूछना, उनके कार्यक्रम, जीवन क्रम आदि के बारे में दिलचस्पी प्रकट करना, अपनी सूझबूझ से बच्चों का नवीन तथ्यों का ज्ञान देना भी आवश्यक है। कई माँ बाप बच्चों को नंगा ही घूमने फिरने देते, किंतु यह आदत बुरी है। छोटे छोटे बच्चे जब नंगे रहते हैं तो उनमें समय से पूर्व ही यौन भावना जागृत हो उठती है। माता पिता को अपने अबोध छोटे से बच्चों के समक्ष भी परस्पर प्रेम प्रदर्शन नहीं करना चाहिए। इससे बच्चों के अंतर्मन पर सूक्ष्म प्रभाव पड़ता है। समझदार, बोध रखने वाले बालक तो यह सब देखकर आश्चर्य करते हैं। उनके लिए एक कौतूहल की बात हो जाती है। फिर बच्चे भी परस्पर वैसा ही करने का प्रयास करते हैं। बच्चों में फैलती हुई अपराध प्रवृत्ति, यौन भावनाजन्य अपराधों के मूल में माँ बाप की यह भूल भी एक मुख्य कारण है। असमय में ही उत्पन्न यौन भावना को बच्चे गलत तरीकों से व्यक्त करते हैं। बच्चों के समझदार हो जाने पर तो वे उन्हें हमेशा अलग कमरे में अलग अलग बिस्तरों पर सुलाना चाहिए। अभिभावकों को इस बात का पूरा ध्यान रखना चाहिए कि अपनी किसी भी चारित्रिक कमज़ोरी को भूलकर बच्चों के समक्ष प्रकट ना होने दिया जाए। बच्चों में सद्गुणों, उत्कृष्ट आदतों की प्रतिष्ठापना के लिए स्वयं अभिभावकों को अपने आप में ही उनकी प्रतिष्ठापना करना आवश्यक है। अपना सुधार किए बिना बच्चों को सुधारने का प्रयत्न विडंबना मात्र है। स्वयं बीड़ी पीते हुए बच्चों को धूम्रपान न करने का उपदेश देना क्या भूल नहीं है? बच्चों से जिन गुणों की आशा की जाए, उन्हीं से संबंधित वातावरण भी सच्चाई से भरा हुआ होना चाहिए। दवा पिलाने, अस्पताल में फोड़ा चिरवाने अथवा इंजेक्शन लगाने के लिए बच्चों को बहाना करके या झूठ बोलकर ले जाना, बच्चों को धोखा देना, उनमें वैसी ही आदतें पैदा करना है। बच्चे फिर उन्हीं की बातों का अवलंबन लेते हैं।
उन्हें फिर माँ बापों की आदर्श भरी बातों में भी संदेह होने लगता है और उन्हें झूठ मानने लगते हैं। चोरी की आदत से बचने के लिए बच्चों को जब से अपने पराये का ज्ञान होने लगे, तभी से यह सिखला देना चाहिए कि बिना मांगे किसी की वस्तु लेना चोरी है। दूसरों की वस्तु बिना मांगे लेना एक बुराई और अपराध है। चोरी की आदत पड़ जाना बच्चों के लिए घातक है। चोरी से दरअसल बच्चे की मनचाही इच्छाएँ शीघ्र ही पूरी हो जाती। माँ बाप की सतर्कता से बच्चों में चोरी की आदत घर नहीं करती। छोटी उम्र से ही बच्चों में कोमल भावनाओं का विकास करना चाहिए। बच्चों में सहभावना सबके हित का ध्यान रखने की वृत्ति पैदा करना माँ बाप के ऊपर ही है। जो माँ बाप दूसरों तथा अपने बच्चों के बीच व्यवहार करते समय कोई भेदभाव नहीं रखते और ना किसी तरह का दुराव छिपाव ही रखते वे बच्चे अपना ही नहीं, सबके अस्तित्व का एक साथ ध्यान रखते हैं। उनमें भेदभाव करने की भावना नहीं रहती। बच्चों में अनुकरण करने की महत्वपूर्ण प्रवृत्ति होती। माँ बाप अभिभावकों का जीवन उसके लिए निकटमत और आत्मभाव से भरा हुआ प्रतीक आदर्शों का केंद्र होता है। इस तरह माँ बाप के ऊपर ही बच्चों के निर्माण का महत्वपूर्ण उत्तरदायित्व है। माँ बाप अपने इस उत्तरदायित्व को समझें और प्रयत्न करें तो इन खिलते हुए कुसुमों में सद्गुण, सद्भावों, अच्छी आदतों, सदाचार, शील, पुरुषार्थ, साहस आदि का सौंदर्य और सुगंधि भर जाए और सामान्य से बच्चों में ही अनेक महापुरुष निकल सकते हैं। प्रकृति शरीर देती है, किंतु मनुष्य उसे व्यक्तित्व, मनुष्यता देता है। बच्चों के भविष्य की रूपरेखा बचपन में ही निर्धारित की जाती है। अतः छोटी छोटी बातों की जानकारी बचपन से ही उसे दी जानी चाहिए। हम जिन्हें छोटी बातें कहकर टाल देते हैं, उनका बच्चों के जीवन में बहुत महत्व होता है। हम बच्चों को नासमझ समझते हैं, किंतु बच्चा हमारी हर गतिविधि को समझता है। बच्चा कुछ करता है तो माँ उसे डांट देती है। खाने, पीने, पहनने, ओढ़ने, खेलने की सभी चीज़ों के लिए बालक हट करता है। बच्चा यदि कपड़े के सूटकेस के पास जाकर कहता है कि मैं तो वही शर्ट पहनूँगा तो माँ कह देती है कि वह तो बंदर ले गए। लेकिन बच्चा जानता है कि वह शर्ट इस सूटकेस के अंदर ही है, इसीलिए वह रोता चिल्लाता है। माँ उसे डांटती और मारती है, किंतु कुछ देर बच्चे को रुलाने चिल्लाने के बाद वह चीज़ माँ उसे दे देती है। इससे बच्चा जान लेता है कि वह हर चीज़ के लिए जिद करता, क्योंकि उसे मालूम है कि वह चीज़ उसे मिल ही जाएगी। ऐसी बातें अधिकांश घरों में पाई जाती हैं, जिसका परिणाम यह होता है कि बच्चे के हृदय में अपने माता पिता के प्रति सम्मान की भावना कम हो जाती है। उन्हें ऐसा लगता है कि ये तो झूठ बोलते हैं। बच्चे समझ जाते हैं कि उनके रोने चिल्लाने से उनकी चीज़ें उन्हें मिल जाएँगी, इसीलिए वे हर समय ही इसी तरह जिद करते हैं और माता पिता को उनकी बात माननी पड़ती है।
दो तीन वर्ष तक बच्चों की इच्छाएँ सीमित होती हैं, किंतु बालक ज्यों ही चार पाँच वर्ष का होता है तो उसकी इच्छाएँ भी बढ़ जाती हैं। किसी भी वस्तु को देखकर बालक उसे माँगता है। आइसक्रीम वाले को देखकर आइसक्रीम की मांग करेंगे, मोहल्ले के बच्चों को देखकर उनकी चीज़ों की मांग करेंगे, कभी पैसे की मांग करेंगे। इस तरह हमारे सामने एक समस्या आ जाती है, क्योंकि वस्तु बेचने वालों को तो रोक नहीं सकते, जगह पर किसी का बंधन नहीं है। अतः यदि शांत मस्तिष्क से विचार किया जाए तो यही निष्कर्ष निकलता है कि बच्चों को उनकी आयु वृद्धि के साथ ही उन सभी बातों का शिक्षण दिया जाना चाहिए जो कि उनके जीवन के लिए उपयोगी है। अन्यथा आगे चलकर माता-पिता तथा स्वयं बालक के जीवन में कठिनाई होगी, क्योंकि वह फिजूल खर्ची बन जाएगा। कई घरों में बच्चों को पैसे नगद दिए जाते हैं, वे इसीलिए कि बच्चा उनका स्वयं के लिए उपयोग कर सके, किंतु होता इसके विपरीत है। पिता जो पैसे बच्चे को देता है, माँ उसे गोलक में रख देती है और गोलक माँ के पास अधिकार में रहती है। बच्चा यदि पैसों की मांग करता है तो माँ यह कह देती है कि बेटा, तुम्हारे पैसों को गोलक भर रही है, जब पूरी भर जाएगी तब देंगे। और जब पैसे पूरे भर जाते हैं तब माँ उन पैसों को निकालकर स्वयं खर्च कर लेती है। जिन पैसों पर बच्चे का अधिकार था उन पैसों का उपयोग वह नहीं कर सकता है। यह बच्चे के साथ धोखा है। बच्चे को पैसे इसीलिए दिए जाने चाहिए ताकि वह प्रारंभ से ही स्वयं खर्च करना सीखे तथा स्वावलंबी बन सके। उसे प्रारंभ में ही यह अभ्यास सिखाना चाहिए कि हमारे पास जितनी चीज़ है उतने में ही हमें काम करना चाहिए। बच्चे मीठी चटपटी चीज़ें खाने के बहुत शौकीन होते हैं, अतः किसी भी खोमचे वाले को देखकर उन्हें मांगते हैं। खोमचे वाले की मिठाइयाँ मिठाइयों पर प्रायः मक्खियाँ बैठती हैं। इससे मिठाई दूषित तथा विषाक्त हो जाती हैं। उसमें हैजे के कीटाणु पैदा हो जाते हैं, जिन्हें खाने से मनुष्य के अंदर हैजे के कीटाणु पैदा हो जाते हैं तथा व्यक्ति अकाल मृत्यु का ग्रास बन जाता है। इस तरह ये स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होती है। बच्चों को यह बात बतानी चाहिए कि ये तुम्हारे स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है। सबसे उत्तम तरीका यह है कि बच्चे की मनपसंद चीज़ घर में ही माँ बना कर दे। इससे बच्चे की इच्छा पूर्ति भी हो जाएगी और साफ सुथरी तथा ताज़ी वस्तु बच्चे को खाने के लिए मिल जाएगी। इस तरह बालक को हानि समझा देने पर बालक समझ जाता है, फिर वह जिद नहीं करता तथा खोमचे वाले के पास नहीं जाता है।